नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जल्द ही राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, लेकिन इससे पहले ही विपक्ष के नेताओं के सुर बदलते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता Farooq Abdullah ने सीधे तौर पर यह कह दिया कि राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, मैं सभी को बधाई देता हूं और साथ ही ये भी कहना चाहूंगा कि भगवान राम सिर्फ हिंदुओं के नहीं हैं, वो सभी के हैं। इस दौरान Farooq Abdullah ने यह भी कहा कि राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, जो भाईचारा कायम है उसे बरकरार रखा जाए। आपको बता दें कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर अयोध्या में भव्य तरीके से तैयारियां चल रही हैं। पूरे देश में हर कोई चाहता है कि भगवान राम जल्द से जल्द विराजमान हो जाए। अयोध्या में राम मंदिर का काम भी युद्ध स्तर पर चल रहा है। 22 जनवरी को राम की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होने जा रहा है, जिसमें देश की नामचीन हस्तियां शामिल होंगी और पीएम Narendra Modi इस कार्यक्रम का उद्घाटन करेंगे, जिसके चलते अयोध्या में सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए हैं। अब इस बीच नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष Farooq Abdullah का बयान सामने आया है। उन्होंने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पर यह कहा है कि भगवान राम सबके हैं, पूरे विश्व के राम हैं, वो सिर्फ हिंदुओं के राम नहीं हैं। सुनिए Farooq Abdullah क्या कह रहे हैं राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से पहले।
दूसरी बात बहुत ज़रूरत ज़रूरी है कि भगवान राम का मंदिर खुलने वाला है। मैं उन सबको जिन्होंने इसकी कोशिश की कि उनका मंदिर बने और वो तैयार हो गया है, उनको मुबारक देता हूँ। साथ साथ उनसे ये भी कहता हूँ, सबसे, भारत के निवासियों से भी, कि भगवान राम सिर्फ हिंदुओं का राम नहीं है, वो सब दुनिया के लोगों का, विश्व का राम है। उनकी पुस्तकों में लिखा हुआ है कि विश्व का राम है। उन्होंने भाईचारे की, मोहब्बत की, एक दूसरे के सहायता की बात की है ज़िंदगी में, और कहा है हर बार कि जो नीचे गिरा हुआ है उसको उठाने की कोशिश करो। कभी ये नहीं कहा उसका धर्म क्या है, उसकी शक्ल क्या है, उसकी ज़बान क्या है, वो कहाँ से आता है, बल्कि एक यूनिवर्सल मैसेज दी सबके लिए, सारे विश्व के लिए, एक एक साथ रहें, तरक्की करें और भाईचारे में रहें। आज जब ये मंदिर खुलने वाला है, मैं सब भाई बहनों से कहना चाहता हूँ, उस भाईचारे को कायम करिए जो आहिस्ता आहिस्ता हमारे वतन से गायब हो रहा है। साथ साथ अभी सरहिंद में उन शहीदों को भी मैं याद करना चाहता हूँ जिनको दीवारों में चुन दिया गया था।
उन्होंने शहादत दी मगर सर नहीं झुकाया। उनको भी श्रद्धांजलि देता हूँ और यही दुआ करता हूँ कि हम सब भाईचारे में रहें, तरक्की करें, आगे बढ़ें और नफ़रतें ख़त्म करें।
आपको बता दें, दरअसल Farooq Abdullah ने कहा कि अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है। मैं उन सभी को बधाई देना चाहता हूं जिन्होंने राम मंदिर के लिए प्रयास किया। ये अब बनकर तैयार हो चुका है। मैं सभी को बताना चाहता हूं कि भगवान राम केवल हिंदुओं के नहीं हैं, वे दुनिया के हर व्यक्ति के हैं। ये किताबों में लिखा हुआ है। उन्होंने भाईचारा, प्यार और एकता की बात की है। उन्होंने हमेशा लोगों को जमीन से ऊपर उठाने पर जोर दिया है और कभी भी उनसे उनका धर्म या भाषा नहीं पूछा। उन्होंने एक सार्वभौमिक संदेश दिया है। अब जब ये मंदिर खुलने वाला है तो मैं सभी से ये कहना चाहता हूं कि भाईचारा बनाए रखें। अयोध्या के राम मंदिर को लेकर के जिस तरीके से विपक्ष बातें कह रहा था, खासकर जब इसकी लड़ाई सुप्रीम कोर्ट में चल रही थी, तब इन्हीं विपक्षी नेताओं के बयान कुछ अलग हुआ करते थे। उनका ये कहना था कि BJP जो है राम मंदिर को सिर्फ और सिर्फ अपना चुनावी एजेंडा बनाना चाहती है और राम मंदिर का निर्माण कभी भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ उसका राजनीतिकरण किया जा रहा है। BJP अपनी सरकार बनाने के लिए ही बार-बार राम मंदिर का मसला उठाती है। लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, बाकायदा अयोध्या श्री राम जन्मभूमि में राम मंदिर का कार्य हो रहा है, तब अब विपक्ष के तमाम नेताओं की अलग-अलग बयानबाजी देखने को मिल रही है। इस बीच 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा भी होने वाला है। विपक्ष के तमाम लीडर्स को न्योता भी भेजा गया है। हालांकि जिन्हें न्योता भेजा गया है उन्होंने ये कहा है कि वो इसमें शामिल नहीं होंगे, क्योंकि ये राजनीतिकरण का प्रोग्राम है, ना कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का प्रोग्राम है। और जिन्हें इनविटेशन नहीं मिला है उनका ये कहना है कि अगर हमें बुलाया जाएगा तो हम जरूर जाएंगे। तो वहीं कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें इनविटेशन मिल गया है, इसके बावजूद वो अभी भी विचार कर रहे हैं कि उन्हें इस प्रोग्राम में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। आपको बता दें कि अयोध्या के राम मंदिर के मूल गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा होने वाला रामलला का विग्रह श्याम वर्ण का होगा। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के सदस्यों ने मूर्ति के चयन के लिए शुक्रवार को गुप्त मतदान किया। इसका परिणाम तो 5 से 10 जनवरी के बीच सार्वजनिक किया जाएगा, लेकिन सूत्रों ने बताया है कि रामलला के जिस विग्रह को ट्रस्ट ने आधिकारिक सदस्यों ने पसंद किया उसे अरुण योगीराज ने कर्नाटका की श्याम शिला से निर्मित किया है। अगले महीने 22 तारीख को अयोध्या में राम मंदिर के ऐतिहासिक प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में Congress पार्टी की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, पार्टी के मौजूदा अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे व लोकसभा में Congress के नेता अधीर रंजन चौधरी को भी आमंत्रित किया गया है। लेकिन अभी तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि ये तीनों नेता ये आएंगे या नहीं आएंगे इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इसी के साथ ही लगातार Congress की ओर से बयानबाजी भी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि Congress के जो नेता हैं सैम पित्रोदा और Rahul Gandhi के वो गुरु भी कहे जाते हैं, उन्होंने राम मंदिर से ज्यादा देश में बेरोजगारी को अहम मुद्दा बताया है। दरअसल इस बयान से अब Congress पार्टी ने भी किनारा कर लिया है। बता दें कि न्यूज एजेंसी एएनआई से बातचीत में उन्होंने पीएम Modi पर हमला करते हुए कहा था कि वो सिर्फ एक पार्टी के नहीं बल्कि सभी लोगों के प्रधानमंत्री हैं और ये भारत के लोग ये संदेश उससे चाहते हैं। रोजगार, महंगाई, विज्ञान और तकनीकी के साथ साथ अन्य चुनौतियों के बारे में बात करें। यह उन लोगों को तय करना है कि असली मुद्दे क्या है। क्या राम मंदिर असली मुद्दा है या फिर बेरोजगारी असली मुद्दा है? क्या राम मंदिर असली मुद्दा है या महंगाई असली मुद्दा है? अब उनके इस बयान को लेकर के BJP के तमाम नेताओं ने जमकर हमला बोला, जिसके बाद देखने को मिला कि Congress पार्टी ने उनके इस बयान से किनारा कर लिया है। दरअसल Congress पार्टी ने सीधे तौर पर कह दिया कि ये उनके पार्टी का आधिकारिक बयान नहीं है, बल्कि ये सैम पित्रोदा का अपना निजी राय है। फिलहाल जिस तरीके से राम मंदिर को लेकर के अभी भी राजनीति बरकरार है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, इसके बावजूद असदुद्दीन ओवैसी हो या फिर कुछ अन्य विपक्ष के नेता हो, इस मुद्दे को बार-बार उछालने की कोशिश कर रहे हैं और इसे लोकसभा के चुनाव से जोड़ करके देख रहे हैं। लेकिन आज प्रधानमंत्री Narendra Modi भी अयोध्या पहुंच चुके हैं, अयोध्या में उनका रोड शो हो रहा है। लेकिन उससे पहले Farooq Abdullah का ये बयान कई मायनों में अलग संकेत देता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि साफ तौर से Farooq Abdullah ने यह कहा है कि राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, वो घड़ी नजदीक आ चुकी है। ऐसे में मैं सभी से ये कहना चाहूंगा कि भाईचारा बना करके रखें, क्योंकि भगवान राम सिर्फ हिंदुओं के नहीं हैं, वो सभी के हैं। यानी कि पूरी तरीके से यहां पर Farooq Abdullah के जो सुर हैं वो बदलते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।